हाल ही में टेलीविज़न पर सबसे पुराना सिंगिंग रियलिटी शो saregamapa की शुरुआत हुई थी और saregamapa little champs TV पर स्टार्ट ही हुआ था और शो पर नन्हे नन्हे कलाकार पहुंचे थे, जिन्होंने अपने टैलेंट से जजेस को शौक में डाल दिया था। इन छोटे उस्तादों का हुनर देखकर शो के तीनों जजेस हैरान थे। जहां शो पर ऑडिशन देने आए नन्हे जैद ने अपने सुर और ताल से वहां बैठे सभी लोगों को अपनी गायकी का मुरीद बनाया। वहीं उन्होंने जैसे ही मौला मौला गाया, उनका गाना सुनते ही शो के जज अलका याग्निक, कुमार सानू और उदित नारायण जैद के गाने से इतना खुश हुए कि इन तीनों जजेस ने जैद के पैर ही छू लिए। लेकिन इसी बीच एक ऐसा छोटा उस्ताद था जिसने सभी का ध्यान अपनी ओर खींचा। पंजाब से आया सतीश। जैसे ही सतीश ने हारमोनियम पर मेरे रश्के कमर गाया, वैसे ही पूरे सेट का माहौल बदल गया। सभी ने सतीश की तारीफ की और खड़े होकर उनके लिए तालियां बजाईं। इसके बाद सतीश ने अपनी कहानी बताई कि कम हाइट होने की वजह से लोग उन्हें बोना और जोकर कहकर बुलाते थे, लेकिन जजेस ने सतीश का हौसला बढ़ाया और कहा कि तुम अपने सुरों को इतना ऊंचा करो कि तुम्हारा कद हिमालय से भी ऊंचा हो जाए। इसके बाद एक के बाद एक सतीश ने कई शानदार परफॉर्मेंस दी। होली पर हुए स्पेशल एपिसोड में सतीश ने रंग बरसे भीगे चुनर वाली गाकर सबको इतना इम्प्रेस किया कि सब उनकी गायकी के मुरीद हो गए। इस गाने को गाते वक्त सतीश ने भी बहुत एंजॉय किया और बड़ी खुशी के साथ इस गाने को सबके सामने परफॉर्म किया और अपनी जिंदा दिली से इस गाने को गाकर सतीश ने सभी का दिल खुश कर दिया। इस शो में कई सारे नन्हे कलाकार पहुंचे थे जिन्होंने शो पर अपनी गायकी का तड़का लगाया, लेकिन सतीश एक अलग ही छवि लेकर सबके सामने आए और उन्हें सनी हिंदुस्तानी का दूसरा रूप कहा जाने लगा। फिलहाल लॉकडाउन के चलते शो की शूटिंग नहीं हो रही है, इसलिए आप इन नन्हे कलाकारों को नहीं देख पा रहे हैं। लेकिन जैसे ही शो की शूटिंग स्टार्ट होगी, आप फिर से नन्हे कलाकारों को देखेंगे और इनकी गायकी के मुरीद हो जाएंगे।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.